वेलकम टू केडी का फंडा आप सभी का स्वागत है इस प्लेटफॉर्म पे तो आज देखते हैं सिटिंग अरेजमेंट एंड पजल का पार्थ फ्री तो यह एक कोशन आपके सामने ठीक है इंगलिश और हिंदी दोनों लेंगवज में गिवन एक कोशन तो आप जिस आपस क्या कहरे है सबसे पहले कह रहा है कह रहा है मायने पास seven percent तो आपको पता है आठ फ्लोर हैं आठ में से साथ परसंस तो रहेंगे फ्लोर में एक फ्लोर क्या होगा आपका खाली ठीक है फिर आगे और इंफोर्मेशन क्या कह रहा है इच ऑफ देम went for a vacation on a different months of the year starting from January to July ठीक है तो कह रहा है यह साथ लोग है यह vacations में भी जाते हैं तो साल के अलग-अलग महिने में जाते हैं लेकिन वो महिने से जन्वरी से जुलाई तक ही है ठीक है इन months में ही आपके यह persons vacations में जाएंगे तो एक बार देखिए फ्लोर वाला है तो टॉप आपका क्या कह रहा था 8 ठीक है 8 7 6 5 4 3 2 1 ठीक है तो यह आठ आपके फ्लोर है ठीक है और इन आठ में साथ लोग तो आपके रहते हैं लेकिन एक आपका फ्लोर का इन में से कोई vacant है ठीक है एक फ्लोर आपका vacant है इन में से ठीक है तो अब statement पढ़ना start करते हम लोग ठीक है त तो पहली statement हमारे पस कह रहा है C went for a vacation before A ठीक है तो कह रहा है जो आपका C है वो A से पहले जाता है लेकिन क्या है क्या है vacation की बात हो रही है यहाँ पर मैं लिख देता हूँ vacation क्यों हो रही है confused ना हो रही है गा floor से यह नहीं कह रहा है कि C A से पहले किसी floor में रहता है कह रहा है C A से पहले किसी vacation में जाता है यह आप कह लिए मन्त की बात हो रही है कह रहा है अगर A जुलाई वले मन्त में जाएगा तो जुलाई से पहले किसी महीने में कौन जाएगा आपका C जाएगा ठीक है तो यहां भई फ्लोर की बात नहीं हो रही है यहां बात हो रही है आपकी months की कहली है months महीने की बात हो रही है इसके बात क्या कह रहा है तब one who went on April leave immediately below F ठीक है कह रहा है जो April वाला महीना है वो F के एदम नीचे है तो F के एदम नीचे क्या है भई आपका April गिवान है हमार पस ठीक है तो यह statement कह रही है हमार पस इसके आगे क्या कह रहा है E lives on the odd number floor above fourth floor ठीक है कह रहा है E odd number floor पे रहता है ठीक है और लेकिन वो fourth floor के उपर रहता है तो पहले fourth floor को देखी यहां पे fourth के उपर odd number कौन कौन से एक तो five है और एक ओन आपका seven है ठीक है तो या तो E five पे होगा आपका या तो किस पे होगा आपका seven पे होगा तो एक बार E को हम five पे रख लेते हैं लेकिन ऐसा भी हो सकता है E seven पे हो सकता है तो एक diagram और बना लेते हैं ठीक है इसी के parallel line खीच देते हैं हम लोग E को कहां रख लेते हैं हम लोग seven पे ठीक है या तो E five पे होगा या तो left dollar diagram से होगा या तो right वाला होगा जितनी possibility हैं E की बन रही थी हमने दोनों ले लिए है आगे देखती है क्या कह रहा है only three person live between G and the vacant floor तो कह रहा है G और जो आपका vacant floor होगा उनके बीच में आपके तीन लोग है ठीक है उनके बीच में आपके तीन लोग रहते हैं तो ये आपकी statement कह रहा है then आगे क्या कह रहा है there are only three floors between C and the one who went on June ठीक है तो कह रहा है C और जो June वाला महिन है उनके बीच में भी आपके तीन लोग रहते हैं ठीक है उनके बीच में भी तीन लोग रहते है तो अभी कोई भी statement connect नहीं हो पा रही है में E के बारे में information है सिर्फ ठीक है then आगे क्या कह रहा है the only one who went on February lives one of the floor below fourth floor ठीक है तो रहा है जो February अला महिन है वो fourth floor के नीचे आएगा गही पर ठीक है तो fourth के नीचे तीन히 floor है ना तो यहीं पर लख लेता है फर्री अला या तो आपका दीखे third पर आएगा या तो February अला second पर आएगा या तो February अला आपका first पर आएगा ठीक है Then आगे देखते हैं क्या कह रहा है There are only four floors between F and A तो F और A के बीच में हमारे पस ठीक है तो F और A के बीच में आपके पास 4 floor है ठीक है तो ये statement कह रहा है Then इसके बाद हमारे पस क्या कह रहा है कह रहा है The person who went on July lives immediately below The person who went January ठीक है तो कह रहा है जो July वाला मंत है वो January के एद दम नीचे है ठीक है January के एद दम नीचे कह है आपका जुलाई है Then इसके बाद क्या कह रहा है The person who lives immediately below the vacant floor went on for we ठीक है Vacant floor के एद दम नीचे जो आएगा मंत आएगा वो आपका क्या आएगा फर्वरी वाला आएगा ठीक है तो ये statement कह रहा है इसके बाद क्या कह रहा है हमारे पास कह रहा है only two floors are between the person who went on January and June ठीक है तो January और June के बीच में ठीक है आपके दो floor है हमारे पास ठीक है इसके बाद कह रहा है बी लिफ्स immediately below the vacant floor तो हमें एक information देखिये पता दी vacant के नीचे फर्वरी था तो इसका अनलब B कहा आजाएगा आपका यहीं पर आजाएगा ठीक है बी आपका यहीं पर आजाएगा हमारे पास ठीक है इसके बाद हमारे पास कह रहा है एक सेकेन यहां पर वेकेंड के नीचे के आजाएगा आपका B आजाएगा फिर इसके बाद का कह रहा है the numbers of floors between E and C is the same of the numbers of person living above E. तो अब E से statement आई है तो कह रहा है E और C के बीश में उतने ही persons रहते हैं उतने ही floors है हमारे पास कह लिए उतने ही floors है हमारे पास पस जितने E से पहले लोग रहते हैं ठीक है तो जितने E से पहले लोग होंगे उतने ही फ्लोर्स हमारे E और C के बीश में होंगे तो पहले लेफ्ट अले डाइग्राम को आप देखिए ठीक है तो पहले देखिए E से पहले कितने लोग है तो आपने देखा एक दो तीन लोग ह आएगे बीश में तीन लोग आएगे तो नीचे जाना पड़ेगा एक दो तीन तो सी आ जाएगा फर्स्ट पे अब राइट वाले में तो वही देखिए आपका ए से पहले एक ही फ्लो परसन रहता है तो इसका एक जाके सी आ जाएगा आपका फिफ्थ पे ठीक है तो जैसे ही सी फिक्स हुआ तो सी से देखे रिलेटेड इंफोर्मिशन एक आपको यह दिख रही है ना सी और जून के बीश में तीन लोग है तो अगर सी सबसे नीचे तो तीन उपर ही जाएगा एक दो तीन छोड़के तो इपर आपका क्या आ जाएगा जून ठीक है एपर आपका जून और जन्वरी के बीश में कितने लोग है आपके दो ठीक है यह लिए इंफोर्मिशन देखे ठीक है तो अगर देखे लेफ्ट अले की बात करें जून यहाँ पर तो देखे ऊपर दो छोड़के तो जन्वरी आपका एड़ पे भी आ सकता है और नीचे जाके दो छोड तो देखें कोई possibility कट होगी जन्वरी के तो जन्वरी के एदब नीचे कोन है जुलाई तो देखें जन्वरी एड़ पे आ रहा था और एक किस पर आ रहा था सेकंड पर अगर जन्वरी को एड़ पर लेते हैं तो सेवन पर जुलाई आजएगा तो जुलाई भी फिक्स हो सक तो एक बार देखें पहले E हमारे पास यहाँ पर था E के साथ क्या था हमारे पास यहाँ पर ठीक है E के साथ हमाई पास किया था है यहाँ पर June है ठीक है और last नो कौन था आपका C था ठीक है तो एक बार हम January को रखते हैं उपर ठीक है इसके हैं और एक बार रखते हैं यहाँ पर दो छोड़के यहाँ पर रख लेते हैं लोग January ठीक है यह वाली लाइन तो आपने कर दी January के एदम नीचे कोई है July तो यहाँ पे इसके according नहाँ पे जुलाई आ जायачеगा इसके according यहाँ पे आपका जुलाई आ जायगा ठीक है इसके recording C पे के आजएगा आगा जुलाई आ जायगा ठीक है तो यह अली information भी आप नहीं कर दी है ठीक है अचा आप देखे फरवरी अली अगर हम use करें ठीक है तो आपको पता है फरवरी इन तीनों में आना है तो देखे सबसे left अले में तो फरवरी के लिए आपकी तीनों जगे खाली है तो अभी इसको आप use नहीं कर सकते हैं फ तो फरवरी सिर्फ सेकेंड में आएगा और फरवरी से पहले ऊपर वाला फ्लोर वेकेंट होना चाहिए लेकिन वहाँ पे तो जुलाई वाला मनता है तो इसका उला सेकेंड अली है जो बीच अली पॉस्बिल्टी कैंसिल हो जाएगी अब राइट अले में फरवरी के लिए इमीडेटली अबवव दा वन हुवेंट ओं मही ठीक है कहरा बी उस फ्लोर में रहता है जिसमें जो मही के अदब ऊपर है ठीक है जो मही के इदम ऊपर है थो देखिए बी सबसे राइट वाले डाइगरम को देखिए बी फिक्स है ना बी किसके उपर तो जन्वरी में वन हूं वन्ट आउन फरवरी तो अब पता जल गया ओर फरवरी के बीच में एक ही फ्रोर होना चाहिए तो फरवरी नीचे आना तो ओर फवरी में कौन है और अखने निए अभाई मारे पास विकेंट और G के बीश में 3 है तो देखें उपर जाएंगे हम देखें एक दो तीन छोड़के G जनुरी में आजाएगा नीचे जा सकते हैं एक दो तीन तो छोड़ना है लेकिन G की जगह नहीं बज़ी तो बस उपर ही जाएंगे G किस पर आजाएगा आपका जनुरी में आज वो F से पहले floor की बात नी और फिर से vacation की बात हो जाये है ठीक है किसकी बात और आपकी vacation जान की ही हो रही है ठीक है वही मंस की बात हो घॉरी है और लाच निकारा है D से नीचे रहेता अच्छा इसका यूस करें वह तो उव्हेंड़ की ऑट रहये बात आए नीचे रहेगे तो इसको मैंने यही से connect कर दिया इसके साथ ठीक है तो यह बन गी यह सारी आपस में ठीक है यह ठीक है अब देखते हैं हमारे पस ठीक है सबसे पहले F और A के बीच में gap जादा तो इसको fix करने की कोशिश करते हैं ठीक है persons को ठीक है तो देखें ऊपर से देखते हैं यहाँ प A नीचे आएगा मैं पस ठीक है तो F के नीचे ही कौन है अपरेल है अगर F को आप 7 पे रखते हैं तो भी अपरेल 6 पे आजाएगा अगर F को आप 2 पे रखते हैं तो भी अपरेल किस पे आजाएगा आपका C पे आजाएगा तो अभी यह विकेशन आपके हैं यह वाली आप आपका जी है ठीक है यहां पे आपका जुलाई था हमारे पास ठीक है यह खाली है यह जून लिखा है वेकेशन आना हो गया हमारे पास ठीक है फरवरी हो गया यहां पे आपका आना है मही ठीक है यहां पे लिख लेते हैं हम लोग मही को ठीक है और यहां पे जुलाई यहां से second पर ठीक है ए किस पर आ जाएगा आपका second पर आ जाएगा ठीक है ऐसा भी हो सकता है a उपर आ जाए हाना और फिर हमाई पस second पर कौन आ जाएगा आपका f आ जाएगा ठीक है तो f के एददम नीचे कौन था भई अपरेल तो April को हमने यहाँ पे ले लिया F के एदम नीचे किस को कर दिया हमने अपरेल को कर दिया F के नीचे अपरेल हो गया यह information सारी होगी हमाई पस तो अब answer निकलेगा इस से भई इस वाली से जो statement आपकी है तो भई F जिस महीने में होगा उस से पहले किसी महीने में A आएगा और उस से पहले किसी महीने में कौन आएगा C आएगा ठीके तो जरा एक बार हम क्या करते है सबसे पहले हम देखते है राइट वाले को ठीके सबसे पहले हम देखते है राइट वाले को अगर हम राइट वाले में बात करें A तो किसमे जा रहा है जुलाई में जा रहा है तो ये तो मही के बाद जा रहा है तो इसका मतलब यह ओला डाइगरम क्या हो गया आपका राइट ओला आपका रॉंग हो गया अच्छा लेफ्ट ओला देखते हैं अगर लेफ्ट ओले की अगर हम बात करें ठीक है तो लेफ्ट अले में F किसमे पहले F को हमने fix करा था जुलाई में ठीक है F को हमने fix करा था यहाँ पे लिख लेते हैं इक बाट ठीक है C है A है F है ठीक है तो इस तरह से आना है तो F किसमे आपका वही जुलाई में ठीक है अब A हमें गिवन है देखे A किसमें हमारे पास A माई में हमारे पास ठीक है तो माई जुलाई से पहले ही आता है अब माई से पहले किसी C में आचा है तो माई से पहले कौन को से माई होते है देखे जनवरी होगे आपका फर्वरी है, मार्च है, अप्रेल है, ठीक है, यही तीन है, माई पर फिम माई आ जाएगा, तो इन चारों में ही कहीं पर सी आएगा, तो जड़ा एक पर हम देखते हैं, यहां पर हमारे पास सबसे पहले देखें, जनवरी में सी आ सकता है, जनवरी में नहीं आ सकता है, क्यों अपरेयल C तो अलग है अपरेयल ओल्री फिक्स हो चुका है तो अपरेयल पे जाये mm եिवोकर नहीं तो क्वोँद सा बचता है आपका यहां पी बचता है तो मार्च आ जाएगा आपका C पर ठीक हैं तो तो C पे होगा, March, A पे होगा, May, B पे होगा, February यह वेकंट है, E पे होगा, June, April में एक person आएगा, जो अब हम देख लेते कौन है, July पे होगा, F और January में होगा, G ठीक है, एक A होगा, B होगा, C होगा, D कहीं नहीं होगा, तो D आजाएगा, आपका यहां पर, ठीक है, D उठा सकें, ओके, थैंक यू,